जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज का व्रत रखा जाता है। इस दिन माता पार्वती और शिव जी की पूजा का विधान है। ये व्रत बेहद ही कठिन है। इस दिन महिलाएं दिन भर निर्जला व्रत रखती हैं। ये व्रत सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय तक किया जाता है। सुहागिन महिलाओं द्वारा अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए ये व्रत किया जाता है। वहीं कुंवारी लड़कियां अच्छे वर की कामना के लिए इस व्रत को रखती हैं। माना जाता है कि माता पार्वती ने सबसे पहले हरतालिका तीज का व्रत किया। ये व्रत उन्होंने महादेव को अपने पति के रूप में पाने के लिए किया था। ऐसे ही यही वजह है कि सुहागिनों के साथ साथ कुंवारी लड़कियां भी अच्छे जीवन साथी के लिए तीज का व्रत रखती हैं। आपको बता दें कि हरतालिका तीज का व्रत निर्जला रखा जाता है। इस व्रत में पानी की एक बूंद तक नहीं पी जाती है और अगर कोई व्यक्ति एक बार हरतालिका तीज का व्रत स्टार्ट करता है तो वह बीच में इस व्रत को छोड़ नहीं सकता है। चलिए अब जानते हैं कि साल 2024 में हरतालिका तीज का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दूं कि इस बार तृतीया तिथि की शुरुआत 5 सितंबर 2024 की दोपहर को बारह बजकर इक्कीस मिनट पर हो रही है और तृतीया तिथि की समाप्ति 6 सितंबर 2024 की दोपहर को तीन बजकर एक मिनट पर हो जाएगी। तो उदया तिथि की मान्यता के अनुसार इस साल हरतालिका तीज का व्रत 6 सितंबर 2024 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा और प्रातःकाल पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर दो मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। इस मुहूर्त की कुल अवधि दो घंटा इकतीस मिनट की रहेगी।
और प्रदोष काल पूजा का शुभ मुहूर्त शाम छः बजकर तिरपन मिनट से लेकर शाम आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। और इस दिन राहु काल का समय सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, राहु काल अशुभ समय होता है, आप इस समय पूजा ना करें। चलिए अब जानते हैं कि हरतालिका तीज के दिन सरगी खाने का सही समय क्या है। दोस्तों, सरगी हमेशा ब्रह्म मुहूर्त से पहले ही खा लेनी चाहिए और 6 सितंबर को ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर तीस मिनट से शुरू होगा, तो आप सरगी सुबह चार बजकर तीस मिनट से पहले ही खा लें, यही श्रेष्ठ रहेगा। और अब जानते हैं हरतालिका तीज व्रत पारण का सही समय क्या है। दोस्तों, हरतालिका तीज के व्रत का पारण अगले दिन सुबह किया जाता है।
आप हरतालिका तीज के व्रत का पारण सात सितंबर को सुबह छः बजकर दो मिनट से लेकर सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट के बीच में कर सकते हैं।
चलिए अब बात करते हैं हरतालिका तीज की पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, हरतालिका तीज की पूजा प्रदोष काल में की जाती है। पूजन के लिए सबसे पहले मिट्टी से भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी की प्रतिमा बनाएं। उसके बाद फुलेरा सजाएं। पूजा के समय सुहागिन महिलाओं को नए वस्त्र धारण करने चाहिए और पूरा सोलह श्रृंगार करना चाहिए। फिर एक चौकी या पटा रखें और उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछा लें। अब चौकी पर सतिया बनाकर केले का पत्ता रखें और उसके ऊपर तीनों प्रतिमाओं को स्थान दें। अब आप कलश की स्थापना करें। एक मुट्ठी चावल पर कलश रखें। कलश में स्वास्तिक का चिन्ह बना लें और उसके अंदर थोड़ा पानी, हल्दी, सुपारी, सिक्का डाल दें और आम के पांच पल्लव रख कर एक चावल से भरी कटोरी रख दें और उसके ऊपर दीप प्रज्वलित कर दें। अब कलश का पूजन करें। इसके बाद शिव पार्वती और गणेश जी का विधिवत पूजन करें। महिलाएं माँ पार्वती को इस दिन सुहाग का सामान अर्पित करें। शिव जी को धोती या गमछा अर्पित करें। विधिवत पूजा करने के बाद हरतालिका तीज की व्रत कथा पढ़ें व सुनें। अब आप आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, इस दिन रात्रि जागरण करके भजन कीर्तन करना चाहिए। फिर अगले दिन सुबह स्नान करके पुनः शिव पार्वती जी की पूजा करें। सुहागिन महिलाएं माता पार्वती को सिंदूर चढ़ाएं और अब अपनी मांग में भी सिंदूर लें और अब माँ पार्वती से सुहाग लेकर अपनी मांग में भरें और इस टाइम आप ककड़ी व हलवे का भोग लगाएं। इसके बाद प्रसाद खाकर अपने व्रत को खोलें। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।